जब Modi 2014 में सत्ता में आए थे, तब उन्होंने वादा किया था कि हर साल देश में दो करोड़ युवाओं को रोजगार दिया जाएगा। गुजरात के सीएम रहते हुए Modi भी अपनी हर रैली में रोजगार देने का दावा करते थे, लेकिन 2014 में सरकार बनने और Modi के पीएम बनने के बाद बीजेपी इस वादे को पूरा नहीं कर पाई। Modi सरकार का कोई भी नुमाइंदा बेरोजगारी के मुद्दे पर बोलने के लिए तैयार नहीं है और चुनावी साल में Modi युवाओं को दो करोड़ की जगह महज कुछ हजार नियुक्ति पत्र बांटकर ठगने का काम करते रहते हैं। इसी वजह से अब Modi Social Media पर ट्रोल भी हो रहे हैं। देखिए ये रिपोर्ट।
रोजगार से लेकर महँगाई और दूसरे मुद्दों पर Modi सरकार भले ही फेल हो चुकी हो, लेकिन बीजेपी की तरफ से पीएम Modi के जन्मदिन पर कई कार्यक्रम आयोजित किए गए और पूरे पखवाड़े यानी पंद्रह दिन तक कई कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसी के तहत पीएम Modi ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अलग अलग सरकारी विभागों में भर्ती किए जाने वाले कर्मचारियों को लगभग इक्यावन हजार नियुक्ति पत्र बांटे। इस रोजगार मेले में नियुक्त किए जाने वाले नए कर्मचारी डाक विभाग, भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग, राजस्व विभाग, उच्च शिक्षा विभाग, रक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय सहित विभिन्न मंत्रालयों और विभागों में अपनी सेवाएं देंगे। Modi भले ही अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाते रहते हैं, लेकिन Modi राज में बेरोजगारी दर ने Modi के सारे दावों की हवा निकाल दी है। बेरोजगारों की संख्या साल दर साल बढ़ती जा रही है और शायद यही वजह है कि 17 सितंबर को Modi के जन्मदिन को बेरोजगार दिवस के रूप में मनाया जाने लगा है। अपने जन्मदिन पर Modi Social Media एक्स पर बुरी तरह ट्रोल हो रहे थे। एक बार फिर आज Social Media पर Modi को ट्रोल किया जा रहा है। इसी कड़ी में यूपी से एआईसीसी सदस्य Vishwavijay Singh ने एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया है। उन्होंने लिखा है, Modi काल में बेलगाम बेरोजगारी, ऐसा कोई युवा नहीं जिसे भाजपा ने ठगा नहीं। तमाम आंकड़े ये दर्शाते हैं कि सालाना दो करोड़ नौकरियां देना तो दूर, साल दर साल Modi सरकार ने युवाओं से केवल नौकरियां छीनी हैं। अगर हर साल Modi राज में युवाओं को दो करोड़ रोजगार दिए होते तो 18 करोड़ लोगों को कम से कम रोजगार मिल गया होता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सरकारी आंकड़ों में भी जब से बीजेपी सत्ता में आई है तब से सिर्फ अभी तक करीब 17 लाख लोगों को नौकरी सरकार दे पाई है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि सरकार इसे भी अपनी कामयाबी के रूप में पेश कर रही है, जबकि कांग्रेस सवाल कर रही है कि 18 करोड़ का हिसाब कहाँ है। db live ki report.